देहरादून की सडकों पर एक लड़की का बाइक चलाते हुए और साथ में डांस करते हुए वीडियो वाइरल हो रहा है लेकिन सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस अब हरकत में आ चुकी है और चालान कर सक्थ हिदायत देडाली है देहरादून यातायात पुलिस ने राइपुट छेत के अंतगर चलती बाइक पर लड़की के डांस करने पर चालान की कारवाई की है इसके साथ ही लड़की और उसके भाई जिसके द्वारा वीडियो बनाया गया था दोनों को यातायात पुलिस ने आफिस बुला कर उनकी काउंसलिंग करवाई इसके बाद दोनों भाई बहनों ने माफी मागी और यातायात नियमों की शपत भी ली यातायात पुलिस शहर में स्टन्ट वाजी और खतरनाक तरीके से वहां चलाने वालों पर लगाताल लगाम कस रही है और इस मामले में जियारत तर्यवाही शामिल है बता दें आपको कि कुछ वक्त पहले एक लड़की का स्टन्ट करते हुए वीडियो वाईरल हुआ था इसमें लड़की सड़क पर बाइक चला रही है बाइक में एक गाना बच रहा है और उसी गाने पर ये लड़की बाइक पर बैठे हुए डान्स भी कर रही है ये वीडियो कितना खतनाक हो सकता था देखकर ही लगता है एक छोटी सी बिलापर वाही यहां जान पर भारी पर सकती थी वही इस वीडियो को लड़की का भाई ही शूट कर रहता अब ये वीडियो जो वाईरल हुआ इसके बाद पुलिस ने मामले में संग्यान लिया स्पी ट्राफिक द्वारा यातायात पुलिस की सोशल मीडिया सेल को कारवाई किये जाने के निर्देश दिये गए यहां यातायात पुलिस ने वहां स्वामी का नाम और पता निकलवा कर उनके घर पे इस संबंद में चालान भेजा जिसके बाद दोनों पर कारवाई की गई NBT Online के लिए देहरादून से रश्मी खत्री की रिपोर्ट